Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम लड्डू गोपाल जी का ये मुकुट बनाएँगे। इससे पहले देखिए मैंने ये पोशाक की वीडियो अपलोड की हुई है, इसका मैचिंग मुकुट आज मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। ये मैंने छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाया है। छः नंबर लड्डू गोपाल जी की ही हमने पोशाक बनाई थी। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। छः नंबर पगड़ी बनाने के लिए देखिए सबसे पहले हमें ये चेन बनानी है। ऐसे नोट लगाएँगे और नोट लगाने के बाद हम इसमें इस तरह से चेन बनाएँगे। तो हमें टोटल साठ चेन बनानी है छः नंबर के लिए। तो पहले हम फिफ्टी नाइन चेन बना लेते हैं। ये चेन बनाने के बाद अब हम तीन चेन और बनाएँगे और तीन चेन बनाकर यहाँ से फोर्थ चेन के अंदर क्रोशिया डालकर ऐसे डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया बनाएँगे और नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया बनाएँगे। हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये डबल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए हम इस धागे को यहीं पर छोड़ देंगे और दूसरे कलर की वूल में नोट लगाएँगे इस तरह से। और इस वूल में नोट लगाकर शुरू में जहाँ हमने तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाकर इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे इस तरह से। और यहाँ पर एक, दो, तीन चेन बनाएँगे। तीन चेन बनाने के बाद नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। फिर नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में भी एक डबल क्रोशिया। इस रो में भी हमें हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से, इस तरह से डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट कर लेते हैं राउंड को। अब हम लास्ट में आ गए तो देखिए लास्ट वाला डबल क्रोशिया कैसे बनाएँगे। ये एक चेन बची है, यहाँ पर ऐसे क्रोशिया हुक डालेंगे और इस लूप के अंदर भी ऐसे डालेंगे क्रोशिया हुक और इस धागे को ऐसे निकालेंगे और यहाँ पर डबल क्रोशिया बना लेंगे और ये जो लूप है इसको यहाँ पर ऐसे खींच देंगे और एक चेन लेकर मैरून वाला धागा हम यहाँ पर कट करेंगे इस तरह से। अब इसको ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद यहाँ पर देखिए पहली चेन के अंदर हम वाइट वाले धागे को ऐसे पिक करेंगे यहाँ से ऐसे और फिर एक, दो, तीन चेन बनाएँगे। तीन चेन बनाने के बाद नेक्स्ट चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया। इस रो में भी एवरी चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाना है तो बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। अब यहाँ पर एक चेन बनाकर धागे को कट करेंगे तो ये देखिए इस तरह से ये स्ट्रिप बन गई। अब हम पहले इसके ऊपर लगाने के लिए कलगी बना लेते हैं। तो पहले हम मैजिकल रिंग बनाएँगे और मैजिकल रिंग बनाने के बाद ऐसे क्रोशिया हुक निकालेंगे और यहाँ पर एक, दो, तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद इसी लूप के अंदर एक बार और डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर एक बार और डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो यहाँ पर तीन की चेन, एक डबल क्रोशिया और दो और बनाए मैंने, ये तीन डबल क्रोशिया हो गए। इसके बाद हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, दो बार धागा लेंगे और ऐसे लूप के अंदर ले जाकर इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, इस तरह से। फिर एक बार और ऐसे ही दो बार धागा लेंगे और इस लूप के अंदर क्रोशिया डालकर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार और दो लूप एक बार। अब हम तीन बार धागा लेंगे और तीन बार धागा लेकर इसके अंदर फिर से ऐसी क्रोशिया बनाएँगे, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार और दो लूप एक बार। अब हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे दो बार, जैसे इधर बनाया है यहाँ पर दो बार धागा लेंगे और इसके अंदर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे एक बार, और ये दो बार धागा लेकर फिर दोबारा से ट्रिपल क्रोशिया इस तरह से। अब हम इसके अंदर तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक, दो, तीन। जैसे हमने देखे यहाँ पर बनाया था, पहले तीन डबल क्रोशिया, फिर दो ट्रिपल क्रोशिया, फिर एक तीन बार धागा लेकर फोर्थ क्रोशिया, फिर यहाँ पर दो ट्रिपल क्रोशिया, फिर तीन डबल क्रोशिया। तो इस तरह से बन गए। अब हम इसको धागे को यहाँ से खींच लेंगे और खींचने के बाद यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन लेकर वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद पहली चेन के अंदर ही यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। इसके बाद एक, दो, तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद एक चेन स्किप करेंगे और दूसरी चेन के अंदर क्रोशिया डालकर डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर इससे नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए दो चेन में दो डबल क्रोशिया बनाए मैंने। इसके बाद एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर यहाँ पर अब हमें चेन स्किप नहीं करनी है, नेक्स्ट चेन में ही एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर इससे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया। अब यहाँ पर एक, दो, तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेने के बाद फिर नेक्स्ट चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया, फिर इससे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया। अब फिर एक, दो, तीन चेन लेंगे और एक चेन स्किप करके फिर हम यहाँ पर दो बार क्रोशिया बनाएँगे, ऐसे एक डबल क्रोशिया और फिर नेक्स्ट जो तीन की चेन थी उसके अंदर एक डबल क्रोशिया।
देखिए कुछ इस तरह से बनाए ये। दो डबल क्रोशिया हमने यहाँ बनाए, एक चेन स्किप की, फिर दो डबल क्रोशिया अलग अलग चेन के अंदर, बीच में हमने सब जगह तीन तीन चेन ली और यहाँ पर कोई चेन स्किप नहीं की है। तीन बार ऐसे बनाया, फिर यहाँ पर एक चेन स्किप करके दो बार यहाँ पर डबल क्रोशिया। अब एक चेन लेकर यहाँ पर हम धागे को कट कर देंगे। अब हम दूसरे कलर से अपना वर्क शुरू करेंगे। तो देखिए पहले इसमें हम ऐसे नोट लगाएँगे और जहाँ पर हमने धागे को कट किया था यहाँ से हम ऐसे इसको पकड़ेंगे और पहली चेन के अंदर ही क्रोशिया हुक डालेंगे और यहाँ पर हम ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे। अब हम नेक्स्ट चेन, इससे नेक्स्ट चेन ये वाली है, यहाँ पर भी स्लिप स्टिच करेंगे और इससे फिर नेक्स्ट ये होल है, इसके अंदर भी स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। अब यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, और ये जो धागे हैं इनको साथ में ले लेते हैं यहाँ पर बुनाई में इस तरह से। तीन चेन लेने के बाद इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक, दो, एक हमने तीन की चेन ली, दो डबल क्रोशिया तो तीन हो गए। इसके बाद ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, दो बार धागा लेंगे और इस होल के अंदर ही हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। इसके बाद एक, दो, तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेने के बाद इस ट्रिपल क्रोशिया के यहाँ पर ये होल है, इसके अंदर ऐसे जाकर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। फिर इस होल के अंदर हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक, दो, तीन, और ये जो धागे पीछे एक्स्ट्रा हैं इनको हम कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये पत्ती बनी है। यहाँ पर हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक ट्रिपल क्रोशिया बनाया, फिर तीन की चेन लेकर यहाँ पर लूप बनाया, फिर ट्रिपल क्रोशिया, फिर तीन डबल क्रोशिया। अब देखिए यहाँ पर जो दो डबल क्रोशिया हैं, पहले हम इस वाले डबल क्रोशिया को उठाएँगे इधर वाले को, और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच हमने डबल क्रोशिया इस पे बनाए। अब ये वाला इसको ऐसे घुमा लेंगे इधर से, और ये वाला डबल क्रोशिया है इसको ऐसे उठाकर पाँच डबल क्रोशिया यहाँ पर बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बन गए। अब इसको ऐसे सीधा कर लेंगे तो देखिए इस तरह से यहाँ पर ये बन गई। अब हम यहाँ से ये नेक्स्ट होल है इसके अंदर जाएँगे सीधे और यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, तीन बार डबल क्रोशिया और फिर ट्रिपल क्रोशिया, दो बार धागा लेकर इस तरह से। फिर एक, दो, तीन चेन और इस होल के अंदर जाकर यहाँ पर ऐसे सिंगल क्रोशिया। अब एक बार फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे ये लूप बनाने के बाद यहाँ पर ऐसे, और फिर तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। देखिए फिर यहाँ पर इस तरह से जैसे यहाँ पर बनी थी ये पत्ती बन गई। अब हम ये पहले इसके अंदर बनाएँगे पांच डबल क्रोशिया, फिर इसको ऐसे घुमा लेंगे, फिर यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया मैं बनाकर ही दिखा देती हूँ। पहले ये वाला डबल क्रोशिया उठाएंगे, यहाँ पर बनाएंगे इसके अंदर पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर इसको ऐसे घुमाएंगे देखिए इस तरह से, और इस वाले डबल क्रोशिया को उठाएंगे, फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर इसको ऐसे कर लेंगे सीधा, और फिर इस होल के अंदर जाकर ऐसी पत्ती बनाएंगे, फिर और फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया पाँच पाँच दोनों में, फिर यहाँ पर, तो यहाँ तक इसको हम बना लेते हैं। तो देखिए इस तरह से ये वर्क बनेगा। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये चार पत्तियां बनी हैं हमारी यहाँ पर, और तीन बीच में ये सर्कल बने हैं। अब बाद में जो दो डबल क्रोशिया हैं इनके ऊपर हम ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे, एक बार यहाँ पर और एक बार ये तीन की चेन थी, ये जो डबल क्रोशिया था इसके ऊपर। अब एक चेन लेकर यहाँ पर हम धागे को कट कर देंगे। अब हम इसके ऊपर वाली पत्ती बनाएंगे यहाँ पर सेंटर में। तो सेंटर में पत्ती बनाने के लिए देखिए पहले हम वूल के अंदर नोट लगाएंगे और नोट लगाने के बाद इसे हम देखिए उल्टी तरफ से शुरू करेंगे, यहाँ से रॉन्ग साइड से ऐसे करेंगे और हम शुरू में हमारी ये एक चेन है इसको स्किप करेंगे, यहाँ पर दूसरी चेन के अंदर क्रोशिया को डालेंगे, यहाँ पर हम इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे इस तरह से, और फिर इसी चेन के अंदर एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, और तीन चेन लेने के बाद ये जो नेक्स्ट वाली पत्ती है इसकी भी एक चेन स्किप करेंगे और सेकंड चेन के अंदर क्रोशिया को डालकर यहाँ पर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम इसको ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद अब हम इसके बीच में एक पत्ती यहाँ पर बनाएंगे। ये चार पत्ती हमने बनाई है, यहाँ पर सेंटर में एक बनाएंगे, तो इसको ऐसे उल्टा कर लेंगे, रॉन्ग साइड से हम इसका वर्क शुरू करेंगे। तो देखिए वूल में मैंने नोट लगा ली और नोट लगाने के बाद ये पहली चेन है इसको स्किप करेंगे और सेकंड चेन के अंदर यहाँ पर क्रोशिया डालकर ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे और फिर इसी चेन के अंदर एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से।
सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक, दो, तीन चेन लेंगे और तीन चेन बनाने के बाद ये नेक्स्ट वाली पत्ती है, इसकी पहली चेन स्किप करके सेकंड चेन के अंदर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। और फिर एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर एक चेन स्किप करके दूसरी चेन के अंदर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। अब इसको यहाँ से ऐसे टर्न करेंगे तो देखिए यहाँ से हम ऐसे धागा लेंगे। अब जो हमने ये तीन की चेन बनाई थी, यहाँ पर ज्वाइन किया, ये हम एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे। तो एक डबल क्रोशिया ये हुआ, इसमें धागा लिया क्रोशिया में, और ये जो लूप बनाया था तीन चेन का, इसके अंदर क्रोशिया को डालकर डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो यहाँ पर एक, दो डबल क्रोशिया बन गए, फिर एक डबल क्रोशिया और बनाएँगे, तीन डबल क्रोशिया। इसके बाद दो बार लूप लेंगे, ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दो बार लूप लेंगे, एक बार और ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से, और फिर तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद इसके होल में जाकर यहाँ पर ऐसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। इसके बाद फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, एक बार और ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। तो दो बार हमने इधर बनाया ट्रिपल क्रोशिया, इसके बाद ये लूप बनाया, दो बार फिर ट्रिपल क्रोशिया। अब ये यहाँ यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाए थे तो तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो, तीन। और तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पर देखिए एक चेन स्किप करके सेकंड चेन के अंदर क्रोशिया को डालकर स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन करेंगे और एक चेन लेकर यहाँ पर धागे को कट कर देंगे। देखिए धागा कट हो गया। अब इस तरह से ये हमारा मुकुट बना है। अब हम ये धागे पीछे निकाल कर इसको यहाँ लूप में निकाल कर और इस धागे के साथ नोट लगाकर पीछे इन धागों को एडजस्ट कर देंगे। अब इसके बाद हम ये पगड़ी सिल लेते हैं। पगड़ी को देखिए हम ऐसे पकड़ेंगे और ये चेन देखिए ये चेन स्टिच दिखाई दे रहा है, इसको हम अपनी साइड रखते हैं जहाँ से हमने इसको वर्क को एंड किया था, ये वो वाली रो है। इसको हम ऐसे पकड़ेंगे देखिए इस तरह से, और यहाँ से पीछे ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इसको स्टिच करेंगे यहाँ से ऐसे। पहले हम इसका ये वाला पोर्शन करेंगे स्टिच और ये धागे हम अंदर की तरफ कर देते हैं। अब देखिए इसके सेंटर में यहाँ पर ऐसे इसको स्टिच करेंगे, यहाँ से इसको एक बार पक्का कर देते हैं। और अब हम एक बार ये वाला पोर्शन सिलेंगे, एक बार ये वाला। आप कोई सा भी पहले सिल सकते हैं, या इधर वाला या इधर वाला। तो हम इसको देखिए ऐसे यहाँ से सिलते जाएँगे।
ये धागे अंदर की तरफ़ कर लेते हैं और ये जो ओपन पोर्शन है यहाँ तक यहाँ तक हमें इसे सिलना है। इस तरह से देखिए इधर से हमने सिल लिया। अब इस नीडल को ऐसे निकाल लेते हैं नीचे की साइड से, जहाँ तक हमने सिला था, सिलना शुरू किया था, यहाँ तक निकाल लेते हैं और ये वाला पोर्शन सिलेंगे अब हम। इसको भी जितना ये ओपन है यहाँ तक सिलेंगे। देखिए यहाँ तक ये ओपन आ रहा है तो यहाँ तक ही हमें इसको सिलना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अब ये पगड़ी सिल गई। अब हम इसके पीछे ये मुकुट लगाएँगे जो हमने यहाँ पर बनाया था, इसको इस तरह से लगाएँगे। तो हम निडल को यहीं से ले जाते हैं पीछे की साइड। देखिए यहाँ से ऐसे निकालते हुए पीछे यहाँ पर निकाल लेंगे और निकाल कर इसको यहाँ से ऐसे सिल देंगे। इसको यहाँ पर चार पांच बार पक्का कर लेते हैं इस तरह से। इसको अटैच करने के बाद देखिए मैंने धागा यहाँ पर कट कर दिया और अब मैंने ये एक फ्लावर बनाए हैं जो कि मैंने ड्रेस में बनाए थे, ड्रेस में फ्लावर लगाए थे, तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप फ्लावर बना लीजिए। और इस फ्लावर को हम यहाँ पर लगाएंगे, देखिए इस तरह से यहाँ पर सेंटर में लगा देंगे, नीचे से निडल निकालेंगे इस तरह से और इसको यहाँ से स्टिच करते जाएंगे। हर एक पत्ती के अंदर से ऐसे एक एक स्टिच निकाल लेंगे। और अब नीचे नीडल ले जाकर पीछे नोट नोट लगा देंगे हम इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बनाया। अब हम इसको डेकोरेट कर लेते हैं। डेकोरेट करने के बाद देखिए मैंने इसमें कुछ पर्ल पेस्ट किए हैं वाइट कलर के। आप चाहें तो उनको सुई धागे से भी सिल सकते हैं। बहुत ही प्यारा मुकुट बन करके तैयार हुआ है। आपको कैसा लगा? अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं फिर एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।